नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज है संडे और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संडे को हम करते हैं QnA सेशन, जिसमें epfo से जुड़े सवालों के जवाब मैं आपको वीडियो के माध्यम से देता हूं। वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर पीएफ से जुड़े आपके कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। और आज की वीडियो का पहला सवाल है कि पीएफ मेंबर यदि पीएफ का पैसा निकाल लेता है, उसके बाद वो वापस से अगर न्यू जॉब ज्वाइन करता है तो क्या उसका नया यूएन नंबर जनरेट होगा? तो इस सवाल का जवाब यह है कि अगर कोई पीएफ मेंबर एक कंपनी से रिजाइन देकर उस कंपनी के पीएफ अकाउंट का पूरा पैसा निकाल लेता है और वापस से एक नई कंपनी ज्वाइन करता है तो उसका नया यूएन नंबर जनरेट नहीं होगा, बल्कि उसका नया पीएफ अकाउंट जनरेट होगा, क्योंकि यूएन नंबर सिर्फ एक ही बार बनता है। पहले के समय पर ऐसा होता था कि एक पीएफ मेंबर्स के कई सारे यूएन नंबर जनरेट होते थे, लेकिन आज के समय पर ऐसा नहीं हो रहा है। आज के समय पर नया यूएन नंबर जनरेट नहीं होता है, बल्कि पीएफ मेंबर जितनी कंपनियों में जॉब करता है उसके एक यूएन नंबर के साथ में ठीक उतने ही पीएफ अकाउंट लिंक हो जाते हैं। और आज के वीडियो का अगला सवाल है कि मैंने अपनी पुरानी कंपनी के पीएफ अकाउंट का पैसा अपनी नई कंपनी के पीएफ अकाउंट में ट्रांसफर कर लिया है, तो अब मैं अपनी पुरानी कंपनी के पीएफ अकाउंट का पूरा पैसा कैसे निकालूं? बेसिकली ये पीएफ मेंबर्स पूछना चाहते हैं कि पीएफ ट्रांसफर करने के बाद पुरानी कंपनी के पीएफ का पूरा पैसा कैसे निकालें। तो देखिए, इस सवाल का जवाब यह है कि पीएफ ट्रांसफर करने के बाद आप पुरानी कंपनी के पीएफ अकाउंट का पूरा पैसा निकाल सकते हैं, लेकिन पुरानी कंपनी के पीएफ का पूरा पैसा निकालने के लिए आपको उस पीएफ अकाउंट से फुल एंड फाइनल क्लेम करना होगा जिस पीएफ अकाउंट में आपने पीएफ ट्रांसफर किया है। तो अब आपको यहाँ पर यह बात समझनी होगी कि चाहे आपने पुरानी कंपनी के पीएफ का पैसा ट्रांसफर कर दिया है, लेकिन अभी आप उस पैसे को नहीं निकाल सकते, क्योंकि पीएफ अकाउंट का पूरा पैसा निकालने के लिए हमें फुल एंड फाइनल क्लेम करना पड़ता है और फुल एंड फाइनल क्लेम तब होता है जब हम अपनी जॉब छोड़ देते हैं। तो आपने जिस कंपनी के पीएफ अकाउंट में पैसा ट्रांसफर किया है उस कंपनी में अगर आप अभी जॉब कर रहे हैं तो उस कंपनी के पीएफ अकाउंट से तो आप फुल एंड फाइनल क्लेम नहीं कर सकते। तो आपकी पुरानी कंपनी के पीएफ का पैसा जो ट्रांसफर होकर आपके प्रेजेंट कंपनी में गया है उस पैसे को आप वहीं जमा रहने दीजिए, क्योंकि जब आप अपनी प्रेजेंट कंपनी से जॉब छोड़ेंगे और वहां से जब आप फुल एंड फाइनल क्लेम करेंगे तब आप उस पैसे को निकाल पाएंगे। लेकिन अगर आप अभी कहीं जॉब नहीं कर रहे हैं तो आप अपनी प्रेजेंट कंपनी के पीएफ अकाउंट से फुल एंड फाइनल क्लेम करके अपने सभी पीएफ अकाउंट का पूरा पैसा निकाल सकते हैं। और आज की वीडियो का अगला सवाल है कि क्लेम सेटल हुआ है लेकिन क्लेम सेटल होने का मैसेज नहीं आया है। तो इस सवाल का जवाब मैं अपनी कई सारी वीडियोस में बता चुका हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब हमारा क्लेम सेटल हो जाता है तो क्लेम सेटल होने के बाद हमें हमारे मोबाइल नंबर पर epfo की तरफ से एक मैसेज मिलता है। उस मैसेज में ये बताया जाता है कि आपका क्लेम सेटल हो चुका है और आपका सेटल किया गया अमाउंट थ्री वर्किंग डे में आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। अब epfo ये मैसेज हमें सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए भेजता है। तो कई सारे पीएफ मेंबर्स के साथ ऐसा होता है कि उनका क्लेम तो सेटल हो जाता है लेकिन क्लेम सेटल होने का मैसेज उन्हें नहीं मिलता है। तो यहाँ मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि क्लेम सेटल होने का मैसेज अगर आपको नहीं मिला है तो इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है, क्योंकि क्लेम सेटल होना जरूरी है, क्लेम सेटल होने का मैसेज आना जरूरी नहीं है। तो अगर आपका क्लेम सेटल हो चुका है लेकिन क्लेम सेटल होने का मैसेज आपको नहीं आया है, फिर भी आपको आपके पीएफ का पैसा मिल जाएगा। और आज की वीडियो का आखिरी सवाल है, क्लेम सेटल होने के बाद क्या होता है? तो जैसा कि आप जानते हैं कि पीएफ अकाउंट से पैसा निकालने के लिए हमें क्लेम करना पड़ता है और वो क्लेम 15 से 20 दिन के अंदर सेटल होता है। तो अब इस सवाल का जवाब यह है कि अगर आपने पीएफ का पैसा निकालने के लिए क्लेम किया है और अगर वो क्लेम सेटल हो चुका है तो अब क्लेम सेटल होने के बाद आपको आपके पीएफ का पैसा मिल जाएगा। लेकिन अगर आपके मन में ये सवाल है कि क्लेम सेटल होने के कितने दिन बाद पीएफ का पैसा मिलेगा, तो इस सवाल का जवाब यह है कि क्लेम सेटल होने के बाद तीन दिन के अंदर अंदर आपको आपके पीएफ का पैसा मिल जाएगा। तो ये थे आज की वीडियो के सवाल और उनके जवाब। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पीएफ अकाउंट से जुड़े आपके भी कुछ ऐसे ही सवाल है तो आप मुझे वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।